Lalchi Rasoi से मैं रेनू अपने फूड लवर्स का स्वागत करती हूँ। आज हम बना रहे हैं गोभी के पराठे। इसके लिए हम गोभी को लेकर इसे कद्दूकस कर लेंगे। एक कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालकर हम कद्दूकस किया हुआ गोभी डाल देंगे और इसे हल्का भूनेंगे, जिसमें, जिससे इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए और हमें पराठे भरने में आसानी हो। यहाँ पर हम कुछ नमक ऐड कर देंगे, जिससे गोभी में जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए। आप चाहें तो इसे कच्चा भी बना सकते हैं, पर मैं यहाँ पर भून कर बना रही हूँ। इस तरह हल्का गोभी भूनकर हम इसे ठंडा होने देंगे। अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। बारीक कटी हुई प्याज, ग्रेट किया हुआ अदरक, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटी हुई लहसुन, एक चम्मच अमचूर पाउडर, एक चम्मच अजवाइन और थोड़े से बारीक कटे हुए धनिया पत्ती डालकर मिलाएँगे। यहाँ पे हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। थोड़ी सी हल्दी पाउडर, वन फोर्थ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, यहाँ पर हमने हरी मिर्च भी डाला है, वन फोर्थ चम्मच जीरा पाउडर, वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला। हमने नमक भूनते समय ही डाल दिया था। इस तरह हम सबको मिलाएँगे। अब हम स्टफिंग करते हैं। इसके लिए हम एक रोटी बेलेंगे। गोभी का पराठा भरना बहुत ही आसान है। यहाँ पर मैं आपको दो तरीके से पराठे भरना बताऊंगी। इस तरह रोटी बेलकर हम इस पे स्टफिंग भरेंगे और इसे हम चारों तरफ से मोड़ देंगे इस तरह से। और हम इसके पराठे हल्के हाथ से बेल लेंगे, जिससे कि स्टफिंग बाहर ना आए। इस तरह गोभी के पराठे बहुत आसानी से बन जाते हैं। अब हम एक दूसरा तरीका बताते हैं। यहाँ भी आप गोल रोटी बेल लीजिए, बीच में स्टफिंग रखेंगे और इसे हम त्रिकोण शेप में मोड़ेंगे इस तरीके से। इसे बेल कर हम बड़ा करेंगे। इसे भी आप हल्के हाथ से बेलें। इस तरह आपके पराठे तैयार हैं। आपको जो भी शेप अच्छा लगे उस शेप में आप बेल सकते हैं। अब हम पराठे को सेकते हैं। हम पराठे को दोनों तरफ घी लगाकर उलट पलट कर हम क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे।
इस तरह हमारे गोभी के पराठे तैयार हैं। इस तरह हम और पराठे भी सेक लेंगे। इसके साथ मैं एक चटनी सर्व करूँगी। इसके लिए कढ़ाई में हम तेल डालेंगे, उसमें पचफोरन डालेंगे, दो कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और यहाँ पे हम चार कटे हुए टमाटर डाल देंगे। टमाटर को थोड़ा भूनेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा कुटी हुई अदरक ऐड करेंगे और मिला देंगे। इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड कर रहे हैं। यहाँ पर हम मीठी चटनी बना रहे हैं तो इसलिए नमक बहुत ही कम मात्रा में यूज़ करेंगे और इसे हम ढककर थोड़ा गलने देंगे। यहाँ पर हम चार चम्मच चीनी ऐड कर देंगे। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद हो तो पाँच चम्मच चीनी ऐड करिएगा। इस तरह चीनी मिलाकर हम इसे ढककर थोड़ा देर और पकाएँगे। हमारे टमाटर की चटनी तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म गोभी के पराठे के साथ सर्व करिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।